दोस्तों, भारत की जनसंख्या का एक बहुत बड़ा हिस्सा युवा वर्ग से आता है और युवा वर्ग का आज के टाइम पे सबसे बड़ा कंसर्न है करियर के ऑप्शंस को लेकर के। और जब बात करियर के ऑप्शंस की होती है तो हम जॉब के डिस्कशन को छोड़ नहीं सकते। अब क्योंकि जॉब का प्राइमरी पर्पस होता है पैसे कमाना और जिंदगी को सेटल करना, लेकिन आज के टाइम पे ऐसे ऑप्शंस भी अवेलेबल हैं जो कि इसी काम को और भी ज्यादा बेहतर तरीके से कर सकते हैं। ऐसे में क्या 2023 में हमको जॉब के लिए एप्लीकेशन डालना चाहिए या जॉब के लिए हमको ट्रायल करना चाहिए, इस बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो in my personal humble opinion, job का मार्केट जिंदगी का टाइम बिगाड़ने के लिए सबसे खतरनाक चीज है। अगर आप एक बार किसी जॉब में घुस जाते हो तो आपकी एक सेट दिनचर्या हो जाएगी, आपका दिन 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 और महीने और सालों साल ऐसे ही बीतते चले जाएंगे और आप किसी तरह से पैसे जुगाड़ करके कुछ हम सामान खरीद लिया करोगे, किसी तरह से पैसे जुगाड़ करके थोड़े बहुत छोटे मोटे काम कर लोगे, लेकिन बस इसी मोड में चलती रहती है and it is going to be life long process first of all. और इतने सारे स्ट्रगल के बाद भी लाइफ में कोई सेटलमेंट और सेटिस्फेक्शन आपके पास आना बहुत मुश्किल है। हो सकता है कुछ लोगों के लिए आगे आओ जॉब से satisfaction, but most of the cases में अनसेटिस्फाइड लाइफ ही ऐसे लोग जीते हैं, क्योंकि बेसिकली आप कोई सा भी जॉब करोगे आपको किसी और के अंडर में ही काम करना पड़ेगा और काम भी ऐसा होगा जो कि आपकी पसंद का नहीं होगा। बहुत कम लोग होते हैं जिनको अपनी पसंद का काम मिल जाएगा, अपनी पसंद का प्रोफाइल मिल जाएगा और उसी के साथ अपनी पसंद के पैसे भी मिल जाएंगे। लेकिन 99% of the population is going to fall under the first category where they are not satisfied. इसके अलावा जॉब में कुछ भी सिग्निफिकेंट अचीव करने का कोई भी स्कोप नहीं है, दुनिया में किसी तरह का चेंज लाने का कोई स्कोप नहीं है। और अगर आप दुनिया में चेंज नहीं लाओगे तो अपनी लाइफ में आने वाले चेंज को तो आप भूल ही जाइए, या फिर अपने परिवार के लिए कुछ सिग्निफिकेंट अचीव करने की अभिलाषा को आप भूल सकते हैं, क्योंकि आपका जॉब उसको ऑफर ही नहीं करेगा आपको। और जो कुछ भी करना है अपने दम पे करना, बहुत दम लगानी पड़ेगी और उसके बाद भी सक्सेस की बिल्कुल ना के बराबर संभावना है। वहीं अगर हम दूसरी तरफ बात करें तो अपना खुद का करियर ऑप्शन चूज करने में सबसे ज्यादा प्रॉब्लम ये होती है कि इनिशियल जो स्ट्रगल होता है वो बहुत खतरनाक दिखाई देता है। ऑफकोर्स वो होता भी है, लेकिन उस इनिशियल स्ट्रगल के बाद जो आपका पाथ सेट होता है वो जॉब की ट्रेजेक्टरी के हिसाब से कई गुना ज्यादा अच्छा पाथ होता है और आपको अपना काम फ्रीली चूज करने की स्वतंत्रता मिलेगी और अपने प्रोफाइल को अपने हिसाब से सेट करने की, अपनी लाइफ को अपने हिसाब से जीने की आजादी मिलेगी। लेकिन फिर भी लोग इस ऑप्शन को चूज नहीं कर पाते और इनफैक्ट मेरी ये वीडियो देखने के बाद भी नहीं कर पाएंगे। उसका सबसे बड़ा कारण ये है कि सबसे पहले तो यहाँ पे कोई सेट पाथ नहीं होता और दूसरा स्ट्रगल बहुत ही ज्यादा होगा इनिशियली, और तीसरा ये है कि वो स्ट्रगल एंड कब होगा इसका भी कोई अनुमान नहीं लगा सकता। एक्चुअली स्ट्रगल के एंड की जो सबसे अच्छी तारीख है वो आप खुद बता पाएंगे, क्योंकि ये स्ट्रगल आपका है और स्ट्रगल सिर्फ उसी चीज का है जो जो भी आप में वीकनेस रह गई है उस चीज को जितनी जल्दी आप खत्म कर लोगे उतनी जल्दी आपका स्ट्रगल भी खत्म हो जाएगा। और ऐसी बात नहीं है कि जॉब में स्ट्रगल नहीं होता। आज के टाइम पे जॉब का मार्केट जितना ज्यादा सेचुरेटेड है उसको देखते हुए तो मुझे लगता है खुद का बिजनेस सेट करना is much more easier path, क्योंकि जितने ज्यादा लाखों करोड़ों की संख्या में जॉब एप्लीकेंट्स आते हैं, जॉब एप्लीकेशंस आती है, उसको अगर आप एक बार देखोगे और जिस तरह से वो प्रिपरेशन करते हैं, सालों साल लगे रहते हैं, वो अपना सब कुछ झोंक के लगे रहते हैं, वैसी प्रिपरेशन के बाद भी उनमें फर्दर फिल्ट्रेशन होता है और जो सेलेक्ट रेशो है वो काफी ज्यादा एप्लीकेशंस पे काफी कम सिलेक्शन होता है और सिलेक्शन के बाद भी आप में सेटिस्फेक्शन आएगा उसके बारे में हम पहले ही बात कर चुके हैं। अगर आप रिस्क को ही कैलकुलेट करना चाहते हैं तो जॉब की रिस्क को इस तरह से आप कैलकुलेट कर सकते हैं। और जिंदगी में सबसे बड़ी रिस्क होती है अपना खुद का टाइम वेस्ट कर देना, और जो कि जॉब के मार्केट में अक्सर लाखों करोड़ों एस्पिरेंट्स के साथ होता है। और जहां तक हम करें बात प्राइवेट जॉब्स की, तो प्राइवेट जॉब्स में भी आजकल कॉम्पिटिशन हो गया है, वहां पे भी सिलेक्शंस के लिए आपको इंटरव्यू देने पड़ेंगे और वहां पे सिचुएशन और भी ज्यादा पैथेटिक हो जाती है। अगर आप सब कुछ प्रिपेयर करके गए उसके बाद भी अगर आप इंटरव्यूअर को पसंद नहीं आए तो वो आपको रिजेक्ट कर देगा विदाउट गिविंग एनी रीजन। और इन केस अगर आप सेलेक्ट हो गए और जॉब करना शुरू कर दिया है तो आपकी जॉब तो वैसे भी पैथेटिक होने वाली है, किसको नहीं पता प्राइवेट जॉब्स कैसी होती है। They are actually harassment number one category in all types, क्योंकि वहां पे आजकल ना तो इतना ज्यादा पैसा मिलता है और ना ही इतना ज्यादा रेस्पेक्ट मिलता है। और दूसरी बात कि आपका कंटिन्यूस हरासमेंट होता रहेगा काम के बेसिस पे, या आपके इंक्रीमेंट्स या सैलरी हाइक या ट्रांसफर या जो कुछ भी जॉब रिलेटेड प्रॉब्लम्स होती है वो सारी की सारी आती रहेंगी आपको टाइम टू टाइम, तो आपको उससे डील करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। वैसे तो in my personal humble opinion job का market is already a dead market, क्योंकि जॉब से ना तो आज की डेट में एम्प्लॉयर्स खुश हैं और ना एम्प्लॉयज खुश हैं, लेकिन कहीं ना कहीं एम्प्लॉयर्स के लिए बेनिफिट ही रहता है, इसलिए वो इस मार्केट को मेंटेन किए हुए हैं। लेकिन मुझे लगता है कि आगे आने वाले टाइम में फ्रीलांसर्स की जो कैटेगरी है वो ज्यादा इवोल्व होकर के सामने आएगी और वो धीरे धीरे सारे लोग उस मॉडल को अडॉप्ट कर लेंगे। अब फ्रीलांसर में कई तरह के फ्रीलांसर्स हो सकते हैं, जैसे आज के टाइम की करंट स्किल सेट को अगर कंसिडर किया जाए तो सेल्स वगैरह के अगर जो बंदे होते हैं या फिर वीडियो एडिटिंग या फिर कॉपी राइटिंग, ये सब जो प्रोफाइल्स हैं वो काफी दबा के चल रही है, जोरों शोरों से चल रही है। अभी से कुछ टाइम पहले आज के टाइम पे भी ब्लॉगर्स की कैटेगरी चल रही है और मतलब जितने भी ये आर्टिस्टिक नेचर के जॉब्स होते हैं और इनफैक्ट फ्रीलांसिंग टाइप के प्लस आर्टिस्टिक नेचर के, वो सारे जॉब्स अच्छे रिटर्न्स दे रहे हैं और थोड़े से टाइम तक हो सकता है फ्यूचर में भी कंटिन्यू करेंगे। तो अगर इस तरह के किसी फ्रीलांसिंग जॉब में आप जा सकते हैं तो डेफिनेटली आप अपने हाथ आजमा सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि आज के टाइम पे सब चीज ओपन मार्केट है इंटरनेट की दुनिया में। ऐसे में जैसा कि टिपिकली इंटरव्यूज में होता है, आपको किसी एक बंदे को इंप्रेस करके जॉब में एंट्री चाहिए होती है और अगर वो खुश नहीं है तो आपको एंट्री नहीं मिलेगी। यहाँ पे कैटेगरी दूसरी हो जाती है, आपके पास ओपन मार्केट है पूरा और आपके पास लाखों करोड़ों की जनसंख्या है और उनमें से आपको थोड़े भी लोगों को आप इंप्रेस कर सकते हो तो आपकी दुकान चल निकलेगी और लॉन्ग रन में आप जैसे जैसे इवॉल्व होंगे वैसे वैसे आप और ज्यादा लोगों को इंप्रेस करके अपने धंधे को और भी बढ़ा सकते हैं। तो ये हो गई एक बात। और जो लोग ऑनलाइन अपना बिजनेस सेट नहीं करना चाहते उन लोगों के लिए ऑफलाइन के भी काफी अच्छे ऑप्शंस अवेलेबल हैं और वो लोग अपने लिए हेल्प अवेल करा सकते हैं। काफी उसके लिए थोड़ा बहुत ऑनलाइन आना पड़ेगा, जैसे कि रिक्रूटिंग वगैरह, या फिर अगर उनको कोई प्रॉब्लम आ रही है, समस्या आ रही है तो उसकी सॉल्यूशन तक पहुंचने के लिए आपके पास काफी ज्यादा रिसोर्सेज मोबाइल की सर्च पे ही अवेलेबल हो जाएंगे। तो जो लोग ऑफलाइन में अपना फिजिकल बिजनेस सेट करना चाहते हैं उनके लिए भी मुझे लगता है कि बेस्ट टाइम है अभी। तो एक बार ये सारे ऑप्शंस अगर आप कंसिडर कर लोगे तो मुझे नहीं लगता कि जॉब में आपको अपनी जिंदगी बर्बाद करनी पड़ेगी। Thanks for watching this video. Video पर नया आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ऐसे काम के वीडियो में लाता रहूंगा।